पुराने नोट बंद करने के फैसले के बाद लोगों को हो रही परिशानी के मद्दे नजर मोधी सरकार ने कुछ बड़े फैसले लिये हैं। वितमंत्राले के नए आदेश के मताबिक अब बैंक से कोई भी एक सब्ताह में 24,000 रुपए निकाल सकता है। पहले यह सीमा 20,000 रुपए की थी। वहीं बैंक से एक दिन में अधिकतब 10,000 रुपए निकालने की पाबंदी भी खत्म कर दी गई है। जन्ता की परेशानी के मद्य नजर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देर राथ अपने सीनियर मंत्रियों के साथ मीटिंग की। प्रधान मंत्री आवाज पर हुई इस मीटिंग में ग्रिह मंत्री राजनात सिंग, वत्तमंत्री अरुण जेकली, सूचना प्रसारन मंत्री वेंकईया नाइडू, उर्जा और खनन मंत्री प्युश गोयल के अलावा वत्तमंत्राले के बाकी सीनियर लोग भी मौजूद रहे मीटिंग में कुछ एहम फैसले हुए, मीटिंग में पीम मोदी ने इस बारे में जानकारी ली कि स्टॉक में कितने नए नोट बचे हैं इसके जवाब में रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने पीम को आश्वासन दिया कि पर्याप्त मात्रा में नोट मौजूद हैं इस बैठक के बाद 500 और 1000 रुपय के जो नोट पहले 14 नवंबर की रात तक मानने थे वह 24 नवंबर की रात तक मानने कर दिये गए हैं पुराने नोट सरकारी अस्पताल पेट्रोल पंप पर मानने होंगे इस एक्पेट एक्प्राइब ओ तो मरूट रुपया आप्त नियुक्त पहले चाहिए हैं वित्मंतराली ने कहा है कि अवैद कराद नोट सरकारी नहीं है किये जा चुके 500 और 1000 रुपय के पुरानी नोटों को बदलने की सीमा 4000 से बढ़ा कर 4500 रुपय कर दी गई है इसमें अब 2000 के नए नोट के साथ 500 के नोट भी जारी किये जाएंगे इसी तरह ATM से नकद निकासी की सीमा भी 2000 से बढ़ा कर 2500 कर दी गई है पेंशन भोगियों के लिए सालाना जीवन प्रमार पत्र जमा करने की अंतिम्ति थी नवंबर से बढ़ा कर 15 जनवरी 2017 तक कर दी गई है अब पेंशन लेने वाले बुजोर्ग जीवन प्रमार पत्र अगले साल जनवरी तक जमा कर सकेंगे इसके अलावा सरकार ने कहा है कि ATM और बैंकों के बाहर दिव्यांगों और बुजोर्गों के लिए अब अलग लाइन लगानी होगी नोट बंदी के बाद लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है सरकार द्वारा कई तरह के भरोसा देने के बावजूद भी बैंकों और ATM के बाहर फीर कम होने का नाम नहीं ले रही Bureau Report, APN